हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे Standard 10th Maths 1 Algebra का चैप्टर नंबर 6, जिसका नाम है Statistics. हम करेंगे इसका Practice Set 6.2। 6.1 हमने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, अगर आपने नहीं देखा तो यहाँ पे राइट साइड में ऊपर लिंक आएगा, उस पर क्लिक कीजिए, आपको लाइन वाइज सारे वीडियोस मिल जाएंगे। तो सबसे पहले समझते हैं कि median क्या होता है। 6.2 जो प्रैक्टिस सेट है पूरा median के ऊपर बेस्ड है। 6.1 किसके ऊपर था? मीन के ऊपर, ठीक है। अब median समझने के लिए टेक्स्ट बुक की थियरी एक बार देख लेते हैं। टेक्स्ट बुक का जो फर्स्ट पेज दिया है ना median का, वो बहुत डरावना दिखता है, लेकिन ये देख के डरो मत। median का बहुत ही सिंपल वे में आपको मैं मतलब समझाता हूँ। यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, इसमें कुछ वैल्यूज दी गई हैं, ठीक है। ऐसी वैल्यूज आपको टेंथ स्टैंडर्ड में आने नहीं वाली, बट ये एग्जाम्पल से median समझना बहुत ईजी हो जाता है। तो यहाँ पे देखो 32, 33, 38, 40, 43, 48, 50, असेंडिंग ऑर्डर में ये डेटा अरेंज किया गया है। जब भी आप असेंडिंग ऑर्डर में डेटा अरेंज करते हो, उसमें जो सबसे मिडल वाली वैल्यू होती है, मिडल वाली वैल्यू मतलब क्या, उसके ऊपर और नीचे सेम नंबर्स ऑफ आइटम्स होगी या सेम नंबर ऑफ डेटा होगा, ठीक है। और अगर ऐसे अरेंज किया है तो उसके लेफ्ट और राइट में सेम नंबर ऑफ आइटम्स होगी। तो अगर आप 38 देखेंगे तो उसके लेफ्ट में दो आइटम्स है, देखो 1 2, उसके राइट में 1 2 3 4, तो मिडल में नहीं है। बट आप 40 देखेंगे तो 40 के लेफ्ट में भी 3 लोग हैं और 40 के राइट में भी 3 लोग हैं। तो ये जो 40 है ना, वो हो गया अपना median. कोई कैलकुलेशन नहीं करना, जो डेटा दिया है उसको असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है और बीच वाली वैल्यू median होगी। और कॉम्प्लिकेशन कहां पे आएगी, जब डेटा जो है, नंबर ऑफ वैल्यूज जो है वो इवन नंबर हो। अब यहाँ पे क्या है देखो, 1 2 3 4 5 6 7, 7 वैल्यूज है, इसलिए उसमें बीच में एक नंबर हो सकता है। बट जब यहाँ पे देख लो, यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 वैल्यूज है। अब इसमें आप अगर 66 को लेते हो तो उसके लेफ्ट साइड में 3 नंबर है, उसके राइट साइड में 4 नंबर है। अगर आप 68 को लेते हो तो उसके लेफ्ट साइड में 4 नंबर है और राइट साइड में 3 नंबर है। तो इसमें ऐसा कोई नंबर है ही नहीं जो बीच में अकेला हो। बट जब ऐसी सिचुएशन आएगी तो आप ये दोनों को बीच में ले सकते हो, पर median एक ही हो सकता है। ऐसे मत बोलो median 66 भी है 68 भी है, नहीं, median ये दोनों का एवरेज आ जाएगा। दो नंबर है ना, दो नंबर median नहीं हो सकते, तो हम लोग क्या करते हैं, दोनों का एवरेज निकालते हैं। एवरेज कैसे निकालते हैं, दोनों को ऐड करने का और 2 से डिवाइड करने का, because दो नंबर है ना, तो 2 से डिवाइड करने का आंसर आया 67। तो इस नंबर, ये जो डेटा है, इस डेटा का median है 67, और आप देखेंगे तो ये डेटा में 67 नंबर है ही नहीं, ठीक है। तो फर्क नहीं पड़ता क्योंकि इसमें दो ऐसे नंबर है, उन दोनों का एवरेज निकाल के 67 आया, ठीक है। तो आपको समझ में आया जब अनग्रुप्ड डेटा, अनग्रुप्ड क्यों है, because इसमें ग्रुप नहीं बनाया, हर एक वैल्यू इंडिविजुअली लिखी हुई है। जब अनग्रुप्ड डेटा आपको दिया है तो उसको असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है और सबसे बीच वाली वैल्यू जो होगी वो होगी उसकी median.
ओके, नेक्स्ट दिया है median for group frequency distribution, और उन्होंने स्टार्टिंग में थोड़ा डिफिकल्ट एग्जाम्पल दिया है, बट वो एग्जाम्पल छोड़ दो, खाली ये जो डेटा दिया है इसको ग्रुप कैसे करेंगे। देखो यहाँ पे उन्होंने ग्रुप्स दिए हैं 6 से 10, 11 से 15, 16 से 20, ठीक है। मतलब 6 से 10 में जो भी लोग आएंगे उनको हम लोग यहाँ पे लिखेंगे, 11 से 15 में जो भी इसमें होंगे उसको यहाँ पे लिखेंगे, 16 से 20 जो होंगे उनको यहाँ पे लिखेंगे। तो यहाँ पे 6 है तो 6 किस में आएगा, इसमें, ठीक है, तो 1 आ गया टैली मार्क। 8 किस में आएगा, 8 भी 6 और 10 के बीच में, तो इधर आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखो 6 और 8 के बीच में और कोई वैल्यू है नहीं, तो 2 टैली मार्क्स है, तो आप फ्रीक्वेंसी लिखेंगे 2। ये टैली मार्क्स गिनती याद रखने के लिए आपको दिया जाता है। आपने 9th standard में किया था, याद है, ऐसे 4 होता था, उसके बाद एक लाइन मार देते थे 5 के लिए, फिर लास्ट में जितने आए वो काउंट करके फ्रीक्वेंसी लिख देते थे, ठीक है। तो इसको बोलते हैं ग्रुप्ड फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन या ग्रुप फ्रीक्वेंसी टेबल। ये दिख रहा है ना, ग्रुप बनाया, 6 से 10 का एक ग्रुप, 11 से 15 का एक ग्रुप या एक टीम, उसको क्लास बोलते हैं, जो हमने 6.1 में देखा था। अभी यहाँ पे ये जो कंटिन्यूअस क्लास दिया ना, वो बाद में देखेंगे, उसके ऊपर एक क्वेश्चन बेस्ड है। वो क्वेश्चन जब मैं सॉल्व कराऊंगा ना तो आपको बता दूंगा कि वो सॉल्व कैसे करते हैं, बट इतना समझ में आया कि ग्रुप कैसे बनता है, ठीक है। अब ये एक बार ग्रुप बन गया ना तो ये टेबल को देख के median निकालना थोड़ा ट्रिकी हो जाता है, because जब डेटा अनग्रुप था तो आप क्या करते थे, असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करते थे और बीच वाली वैल्यू सिलेक्ट कर लेते थे। अभी इसमें बीच वाली वैल्यू सिलेक्ट करना तो डिफिकल्ट होगा, तो आपको दिमाग लगाना पड़ेगा कि बीच वाली वैल्यू है कौन सी, ठीक है। अभी ये कंटिन्यूअस क्लास ये सब पढ़ के टेंशन मत लो, ये पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव बहुत सिंपल है, मैं सिखा दूंगा आपको, 1 मिनट में समझ में आ जाएगा, ठीक है, गारंटी है समझ में आ ही जाएगा। बट अभी के लिए ये समझा कि ये ग्रुप फ्रीक्वेंसी टेबल क्या होता है, सेम काइंड ऑफ टेबल जो हमने 6.1 में बनाया था, राइट। अब यहाँ पे एक टेबल दिया है टेक्स्ट बुक में और उसमें क्लास दी गई है, ठीक है। क्लास में 0 टू 20, 20 टू 40, 40 टू 60 ऐसे दिया है, और फ्रीक्वेंसी 0 टू 20 कितने बच्चों को मार्क्स आए, 4 बच्चे ऐसे जिनको 0 टू 20 आए, 60 टू 80 40 लोगों को ये मार्क्स आए, 80 टू 100 6 बच्चों को ये मार्क्स आए। अगर मैं बोलूं आप लोग मुझे median बताओ इसका, तो median कैसे निकालोगे? देखो ये सारे बच्चों का टोटल करेंगे यहाँ पे तो आ रहा है आपको, देखो 20 30 50 50 40 90 96 और 400। ये टेबल अभी देखो मत, ये वाला कॉलम मैं एक्सप्लेन नहीं कर रहा, तो 100 आ रहा है, ठीक है। तो मुझे क्या चाहिए, मुझे फिफ्टियथ जो स्कोर है, फिफ्टियथ जो स्कोर है इसमें असेंडिंग ऑर्डर में जो अरेंज किया है मार्क्स, वो चाहिए। ऐसे समझो ये बच्चों के मार्क्स है, ठीक है, 0 टू 20 में हो सकता है एक को 4 आया, एक को 6 आया, 8 आया, 15 आया, ठीक है। फिर ये वाले में 20 लोग हैं उसके मार्क्स लिखे, फिर ये वाले में 30 लोग हैं उसके मार्क्स लिखे, ऐसे करके मैं 100 मार्क्स अलग से लिखूंगा और मैं बोलूंगा median फाइंड कर, तो median कौन सी वैल्यू होगी, ये सब में जो बीच वाली वैल्यू होगी वो, वो बीच वाली वैल्यू जो है वो कौन सी होगी, फिफ्टियथ वाली वैल्यू होगी ना।
बट मैं ये निकाल नहीं सकता बिकॉज 4 6 8 15 तो मैंने गेस मारा, थोड़ी ना उसने बोला इसे 0 20 में कौन सा आ रहा है, तो ये गेस वाला नहीं चलेगा, आपको निकालना पड़ेगा। और आप एग्जैक्ट वैल्यू निकाल भी नहीं सकते बिकॉज हर एक बच्चे का एग्जैक्ट मार्क्स आपको दिया नहीं है, तो जो आप कैलकुलेट करने वाले हैं ना वो अप्रोक्सीमेट ही आने वाला है, ठीक है। बट इतना समझ लो, ये 4 मार्क्स आपने लिख दिए, फिर 20 मार्क्स जो 20 बच्चों के मार्क्स है वो लिख दिए, 30 वाले लिख दिए, और फिर उसमें से फिफ्टियथ वैल्यू, फिफ्टियथ क्यों, बिकॉज ये टोटल 100 आ रहा है, 100 का हाफ कितना होता है 50, तो आपको फिफ्टियथ वैल्यू जो है वो निकालनी है, ठीक है। तो ये टेबल में ये तीसरा कॉलम बनाना पड़ेगा। अब यहाँ पे स्पेलिंग में मिस्टेक है, क्यूमुलेटिव होता है ये, ठीक है, L A T I V E, cumulative frequency less than the upper limit. ये सब पढ़ने में बहुत डिफिकल्ट लगता है, सिर्फ लेस देन याद रखो, लेस देन। इसको कैसे निकालते हैं, ये वाली जो फ्रीक्वेंसी है ना वो स्ट्रेट अवे यहाँ पे कॉपी करते हैं 4, फिर क्या करते हैं, जो फ्रीक्वेंसी नेक्स्ट आई ना उसको ऐड कर देते हैं इसमें, 4 प्लस 20 कितना आएगा 24, फिर 24 में ये वाली फ्रीक्वेंसी ऐड करेंगे 30, तो कितना आया 24 प्लस 30 आ जाएगा 54, फिर 54 में ये 40 ऐड किया तो 40 ऐड किया तो आया 94, फिर 94 में ये 6 ऐड किया तो टोटल आया 100, ठीक है। अब ये लेस देन का मतलब क्या है, खाली ये टेबल आप देखेंगे ना तो आपको समझेगा, 4 बच्चे ऐसे हैं जिनको 20 से कम मार्क्स आए हैं, ठीक है, 24 बच्चे ऐसे हैं जिनको 40 से कम मार्क्स आए। अभी आप बोलेंगे पर सर 20 ही दिया है, मैंने बोला क्या 20 से 40 के बीच में, मैं बोल रहा हूं 24 स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनको 40 से कम मार्क्स आए। देखो ना, 20 बच्चों को 20 से 40 में आए तो पता है कि वो तो 40 से कम है ही, प्लस ये जो बच्चे हैं 4, इनको भी तो 40 से कम आए ना। तो अगर मैं ऐसे बोलूं कि 40 से कम कितने बच्चों को मार्क्स आए तो मैं सीधा बोल सकता हूं 24। तो ये दिख रहा है less than the upper limit, ये अपर लिमिट है, उससे कम, तो 40 से कम, लेस देन 40 कितने लोगों को है 24। लेस देन 60 मार्क्स कितने बच्चों को है, आप देख लो यहाँ पे 30 स्टूडेंट्स है, उनको तो 60 से लेस है, प्लस इनको भी तो गारंटी 60 से लेस है बिकॉज इनके तो मार्क्स ही 20 से 40 के बीच में। ये जो 4 बच्चे इनके भी गारंटी मार्क्स 60 से तो नीचे ही है। तो टोटल अगर मैं लेस देन 60 निकालूं ये वाले कॉलम में, तो लेस देन 60 कितने लोग होंगे, देखो 30 प्लस 20 50, 50 प्लस 4 54 आया मतलब समझ में। 100 देख लो, लेस देन 100, ये वाला टेबल क्या है, ये है less than table, less than what, less than upper limit. Upper limit मतलब ये जो लिमिट होती है ना उसको अपर लिमिट बोलते हैं। तो जब मैं यहां लिखूंगा तो ये वाली upper limit, less than 100 marks, class में जितने बच्चे हैं उनको 100 से कम या 100 मार्क्स आए होंगे, राइट। तो 100 से कम या 100 मार्क्स कितने बच्चे थे क्लास में, 100, तो टोटल 100 आ जाएंगे। लेकिन ये कैलकुलेट कैसे करते हैं, ऐसे ये 4 इधर ही कॉपी कर लिया, फिर 4 में प्लस किया, फिर 24 आया, 24 में 30 प्लस किया, 54 आया, 54 में 40 प्लस किया, 94 आया, 94 में 6 प्लस किया, ये 100 आया। आप देखेंगे हमेशा इसका जो टोटल होगा ना वही यहाँ पे लास्ट नंबर होगा।
ठीक है, ऐसे एकदम अचानक से कोइंसिडेंस नहीं है, वो कैलकुलेशन ही ऐसा है कि फ्रीक्वेंसी का टोटल यहाँ पे आएगा, सबका टोटल करके ही आएगा यहाँ पे। ओके, तो आपके बहुत काम आने वाला है। तो आपको क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी वाला टेबल समझ गया, less than the upper limit. Cumulative मतलब मिला के, सबको मिला के। तो ये 4 तो ऐसे ही आया, लेकिन 24 कैसे आया? ये 4 और 20 को मिला के आया ना, क्यूमुलेट किया आपने, अक्यूमुलेट करना या क्यूमुलेटिव, ठीक है। ये 100 कैसे आया? ये सबको मिला के आया है, ऐसे ही नहीं आया, ये सबको प्लस ये वाला, या फिर आप बोल सकते हैं सबको ऐड किया तब जाके 100 आया, ठीक है। इसलिए उसको बोलते हैं क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, क्योंकि फ्रीक्वेंसी है ना ये जिसको ऐड कर रहे हैं। Less than the upper limit, upper limit मतलब ये होता है, ठीक है, उससे कम जो होता है वो ये आंसर देता है। ये 54 क्या है? खाली एक नंबर नहीं है, 54 एक ऐसा नंबर है, 54 बच्चे ऐसे हैं जिनको 60 या 60 से कम मार्क्स आए हैं, ठीक है, आया समझ में? तो ये हो गया हमारा ये वाला कॉलम। अब median निकालना है, हमको पता है कि median फिफ्टियथ स्कोर है। अब फिफ्टियथ स्कोर कहां पे आएगा? देखो ये वाला जो रो है इसके नीचे कितने बच्चे हैं? 54 बच्चे, ठीक है। तो मुझे पता है कि यहीं पे फिफ्टियथ स्कोर आएगा, बिकॉज 1 से लेके 54 सारे लोग यहाँ पे आ रहे हैं। फिफ्टियथ स्कोर क्यों निकाला? बिकॉज टोटल बच्चे कितने हैं? 100। 100 का हाफ कितना होता है? 100 का हाफ होता है 50। तो हम लोग बोल रहे हैं फिफ्टियथ स्कोर जो है वो उसमें median आ सकता है। तो 54 से नीचे जो स्कोर्स हैं, याद रखना मार्क्स कितने आए वो नहीं देख रहे हैं, 54 बच्चे ऐसे हैं जिनको 60 से कम मार्क्स आए। तो हमको पता है कि भाई हमारी median जो है यहीं कहीं पे छुपी हुई है, इसके ऊपर ही, इसके नीचे जाने का क्या पॉइंट है? नहीं है ना पॉइंट। हमारी median यहीं कहीं पे छुपी हुई है। तो ये जो क्लास होती है ना उसको बोल देते हैं median क्लास। ओके, टेंशन मत लो, सारे नए टर्म्स हैं, स्टार्टिंग में नए टर्म्स थोड़े चैलेंजिंग ही लगते हैं। अभी मैंने क्या निकाला, खाली median क्लास निकाला, और एक बार आपको median क्लास पता चल गया ना, खत्म, पूरा क्वेश्चन एक फॉर्मूले पे सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो ये क्वेश्चन जैसे कैसे होंगे, आपको ये चीजें दी हुई होंगी, जो सिंपल क्वेश्चंस होंगे उसमें ये दो कॉलम जो है ना हमेशा फ्री में मिलेंगे आपको, जैसे आपको 6.1 में भी मिल रहे थे, आपको सिर्फ ये कॉलम बनाना है। ठीक है, ये कॉलम मैंने आपको सिखा दिया कैसे बनाना है। फिर इसको चैलेंज बढ़ाने के लिए लोग क्या करेंगे, ये कॉलम में मस्ती करेंगे तो हम लोग एक और एक्स्ट्रा कॉलम बना देंगे। तो median कैलकुलेट करने के लिए जनरली 1 2 3, 3 कॉलम्स लगते हैं, अगर उसने मस्ती नहीं करी तो। लेकिन अगर उसने यहाँ पे मस्ती करी ना, तो मस्ती को सॉल्व करने के लिए एक एक्स्ट्रा कॉलम लगेगा, तो 4 कॉलम हो जाएंगे। बट मैक्सिमम क्वेश्चंस में median में हमेशा 3 कॉलम यूज होंगे, जिसमें से पहले 2 कॉलम फ्री में मिलेंगे, तीसरा कॉलम आपको सेकंड कॉलम देख के बनाना है। ओके, आया समझ में? तो अभी मैंने median क्लास आपको बता दिया। अब median क्लास एक बार पता चल गया तो उसके बेसिस पे हम लोग एक फॉर्मूला स्टडी करेंगे, जो फॉर्मूले को यहाँ पे मैं आपको लेबल करके बताऊंगा कि क्या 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 चीज है। ठीक है, तो median का ये बहुत ही डेंजरस दिखने वाला फॉर्मूला है। ये फॉर्मूला मैं आपको बहुत ही आसानी से याद करवा दूंगा। इसका एक शॉर्ट फॉर्म बनाया मैंने, एक बार वो शॉर्ट फॉर्म आपके समझ में आ गया, ये फॉर्मूला आप नहीं भूलेंगे। तो मैंने आपको बताया कि median क्लास, median क्लास कैसे निकाली थी। टोटल, ये फ्रीक्वेंसी का टोटल कितना है 100, और 100 का हाफ लेना है, 100 बाई 2 मतलब एन ना, 100 मतलब ये फ्रीक्वेंसी का जो टोटल है वो यहाँ पे आता है, उसको एन बोलते हैं। एन बाई टू, हंड्रेड बाई टू कितना है 50। तो मुझे पता है कि 54 से कम में 50 आता है। तो ये जो क्लास है मेरी, ये कौन सी क्लास बन जाएगी, ये बन जाएगी median क्लास। ठीक है, जैसे ये median क्लास बनी, इसमें से सारी वैल्यूज आपको एक एक करके मिल जाएगी। ये एल क्या होता है, ये एल होता है lower limit of median class. L मतलब लोअर ना, ठीक है, तो लोअर लिमिट क्या है 40, तो अपना एल का वैल्यू हो जाएगा 40। फिर ये एन बाई टू तो मैंने आपको बताया, ये टोटल एन है, सबका फ्रीक्वेंसी का सम। एन बाई टू मतलब कितना हो जाएगा 100 by two which is going to be 50, correct. फिर आता है सी एफ और एफ। यहां पे ये जो एफ है ना, ये फ्रीक्वेंसी ऑफ median क्लास है। अब जो नेक्स्ट स्टेप है वो बहुत ध्यान से रखना। ये जो सी एफ है ना, ये ये वाला सी एफ नहीं है, ये सी एफ है cumulative frequency of the previous class, median class के एक ऊपर, ठीक है। तो ये हो जाएगा अपना सी एफ। बस यहीं पे लोग मिस्टेक करते हैं। फिर ये एफ मिल गया, सी एफ मिल गया, एन बाई टू मिल गया, इंटू एच। एच होता है आपका क्लास विड्थ। कोई भी क्लास ले लो, सबका विड्थ यहाँ पे सेम होगा। देखो 20 माइनस 0 20, 40 माइनस 20 20, 60 माइनस 40 20, 80 माइनस 60 20, 100 माइनस 80 20। तो ऐसे करके आपको सारी वैल्यूज यहाँ पे मिल जाएगी। तो एन बाई टू आया आपका 50, ये एन है टोटल, इन सब का टोटल 100 ही आएगा। देखो वो यहीं पे आता है, तो वो आ गया 50, because 100 divide by 2 is 50, right. C F उसके पहले वाली क्लास जो है उसका क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी 24, एच माने विड्थ, अभी मैंने बताया आपको 20, एफ मतलब median वाली जो क्लास है उसकी फ्रीक्वेंसी, और एल मतलब lower limit of the median class. ये सारी वैल्यूज हमको बस इधर से और इधर से मिल गई, ठीक है। ऑलमोस्ट सारी वैल्यूज median क्लास से है, ये एक वैल्यू सी एफ से लेनी है, सी एफ मतलब ऊपर वाले सी एफ से, ठीक है। गलती से 54 मत ले लेना, पूरा आंसर रॉन्ग हो जाएगा। अब मैं आपको ये फॉर्मूला याद करने की ट्रिक बताता हूं। तो ये है अपना फॉर्मूला। अब इसको याद ऐसे करना है, देखो मैदान median है, उसको ऐसे समझो, मैदान में एक लड़का आया, आया मतलब प्लस हुआ, मैदान में आया वो, और वो बॉक्स में बैठ गया। जब उसकी बैटिंग आई तब वो 2 रन पे नॉट आउट था, एंड तक 2 रन पे नॉट आउट था, क्योंकि उसने एक भी छक्का या फोर नहीं मारा, नहीं मारा इसलिए माइनस। मैदान में एक लड़का आया प्लस और बॉक्स में बैठा, और जब उसकी बैटिंग आई तो एंड तक वो 2 रन पे नॉट आउट था, ठीक है। उसको बैटिंग ही चाहिए पूरा टाइम। क्यों 2 रन पे क्यों नॉट आउट था? बिकॉज उसने एक भी छक्का और फोर नहीं मारा, नहीं मारा मतलब माइनस। उसके कारण उसकी टीम फेल हो गई एंड हार गई।
आया समझ में? एक बार फिर से रिपीट करते हैं। मैदान में एक लड़का आया और बॉक्स में बैठ गया। जब उसकी बैटिंग आई तो एंड तक वो दो रन पे नॉट आउट था, क्योंकि उसने एक भी छक्का या फोर नहीं मारा। उसके कारण उसकी टीम फेल हो गई एंड मैच हार गई। ठीक है, मैं ये ट्रिक यूज कर रहा हूं, आपको जो मन में आए ट्रिक यूज करो ये फॉर्मूला याद करने के लिए। पांच छह बार लिखोगे उसके बाद ट्रिक भी याद रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बट स्टार्टिंग में डर लग रहा है अगर देख के, तो ये ट्रिक देखकर आपको डर नहीं लगना चाहिए। ठीक है, तो ये फॉर्मूला मैं अज्यूम कर रहा हूं आपको आता है। ऐसे बोल बोल के चार पांच बार लिख दो ताकि आपके दिमाग में बैठ जाए। सिर्फ ट्रिक रिपीट मत करो ओरली, लिखो साथ में बोलते बोलते। तो 6.2 के फर्स्ट क्वेश्चन में दिया है, the following table shows classification of number of workers, दिख रहा है number of workers and the number of hours they work in a software company. कितने घंटे काम करते हैं वो लोग। Find the median of the number of hours they work. कितने घंटे ये लोग काम करते हैं उसका आपको एक वैल्यू निकालना है। क्या पूछा है? median. मीन नहीं पूछा है, median पूछा है। तो हम लोग कौन सा वाला फॉर्मूला यूज करेंगे? मैदान में एक लड़का है, वो वाला फॉर्मूला। ये टेबल एकदम सिंपल है, मैंने आपको बताया कि इसमें एक कॉम्प्लिकेशन आती है, वो एक क्वेश्चन में दिए, मैं आपको तब सिखा दूंगा। तो median बनाने के लिए जनरली आपको कितने कॉलम्स चाहिए? तीन कॉलम। तो जब इसका टेबल बनाएंगे तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे तीन कॉलम बना देंगे। ये रोज कैसे बनाया मैंने, देखो कितने रोज है, वन टू थ्री फोर फाइव। यहाँ पे देख लो वन टू थ्री फोर फाइव। इसमें टोटल वाला रो हम लोग नहीं बनाते, टेक्स्ट बुक में भी नहीं बनाया, हम भी नहीं बनाएंगे क्योंकि उसकी जरूरत होती नहीं है। ठीक है, तो वन टू थ्री फोर फाइव रोज है और median नॉर्मल है, इसलिए तीन कॉलम आ जाएंगे। इसको क्या बोलते हैं? क्लास। यहाँ पे आती है फ्रीक्वेंसी, और यहाँ पे मैंने आपको एग्जाम्पल में बताया था आएगा क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी लेस देन वाला। ठीक है, तो ये लेबल कर देते हैं, इसको बोल दिया क्लास, इसको बोल दिया फ्रीक्वेंसी जिसको एफ आई से डिनोट करेंगे, और ये वाला होता है क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी जिसको सी एफ से डिनोट करेंगे। क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कौन से टाइप का है? लेस देन वाला। ठीक है, ये क्लास क्या था? डेली नंबर ऑफ आवर्स, ये क्वेश्चन में दिया हुआ है। ये वाला दोनों कॉलम यहां से आपको सीधा सीधा कॉपी करना है। तो क्लास देखो ये चार दी हुई है, फ्रीक्वेंसी ये दी हुई है, सेम टू सेम यहाँ पे टेप देना है, कॉपी करना है बस। ठीक है, सिर्फ ये एक कॉलम में दिमाग लगाना है। तो यहाँ पे eight to ten, ten to twelve, twelve to fourteen and fourteen to sixteen. Frequency क्या क्या दी थी? One fifty, five hundred, three hundred and fifty. Okay, cumulative frequency कैसे निकालते हैं? ये 150 स्ट्रेट ऐसे यहाँ पे आ जाएगा 150, फिर ये 150 में ये 500 ऐड करेंगे तो कितना आएगा बताओ जल्दी से, 650। तो यहाँ पे लिख देंगे 650, फिर ये 650 में 300 ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा, यहाँ पे लिख देंगे 950, फिर 950 में 50 ऐड कर देंगे तो यहाँ पे क्या मिलेगा 1000।
ठीक है, मैंने आपको बताया कि ये जो टोटल आ रहा है ये सारों का टोटल यही आने वाला है। ठीक है यार, ये नंबर कैसे आया है, ये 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 सब ऐड करके आया है ना, तो ये सारे ऐड हुए तब जाके ये नंबर आया। ठीक है, तो ये फ्रीक्वेंसी का जो टोटल होता है एन या फिर उसको समेशन एफ आई बोलते हैं, वो यहाँ पे फ्री में आपको थाउजेंड मिल गया। पर ये क्वेश्चन में हम एन निकालेंगे नहीं, बिकॉज ये कौन सा क्वेश्चन है, median निकालने वाला। तो median में हमको एन बाई टू चाहिए। ठीक है, तो फर्स्ट स्टेप क्या है, हम लोग median क्लास निकालेंगे। median क्लास के लिए आपको एन बाई टू की वैल्यू कैलकुलेट करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे एन की वैल्यू क्या है, ये तो मैं लिख सकता हूँ here N is equal to one thousand. फिर मैं निकालूंगा एन बाई टू, तो एन बाई टू मतलब क्या हो जाएगा, एन की जगह पे थाउजेंड डाल देंगे, थाउजेंड बाई टू क्या आ जाएगा, टू वन जार टू फाइव जार ten, zero zero five hundred upon one हो जाता है फाइव हंड्रेड। अब ये फाइव हंड्रेड गलती से यहाँ पे ढूंढ के इधर मत देख लेना, आपको यहाँ ढूंढना है। ऐसी कौन सी वैल्यू है जिसके नीचे फाइव हंड्रेड आएगा? वन फिफ्टी के नीचे आएगा क्या फाइव हंड्रेड? नहीं। सिक्स फिफ्टी के नीचे आएगा? यस। तो ये सिक्स फिफ्टी जहां पे आया वो हमारी हो गई median क्लास। नाइन फिफ्टी के भी नीचे आएगा ही फाइव हंड्रेड, थाउजेंड के भी नीचे आएगा। जो पहली क्लास है जिसके नीचे फाइव हंड्रेड आता है वो अपनी median क्लास होती है। तो ये वाली अपनी हो जाएगी median क्लास। अभी जैसे ही median क्लास पता चला, आपको पता है कि आपको क्या है, ये क्या है आपका एफ हो जाएगा और ये आपका हो जाएगा सी एफ और ये हो जाएगा आपका लोअर लिमिट टेन। तो यहाँ पे लेबल कर दो, ये median क्लास में ये आएगा अपना एफ एंड उसके ऊपर वाले टेबल में रो में जो सी एफ है वो सी एफ हो जाएगा। ठीक है, और ये अपना एल होता है, करेक्ट। तो हमको सारी वैल्यूज मिल गई। बच्चों याद रखना, ये फाइव हंड्रेड देख के डायरेक्टली ये वाला फाइव हंड्रेड मत ले लेना, खुश मत हो जाना। ये फाइव हंड्रेड फाइव हंड्रेड नंबर गलती से सेम आ रहा है। ये फाइव हंड्रेड कहाँ ढूंढना है आपको, इसमें कि कौन सा ऐसा नंबर है जिससे फाइव हंड्रेड छोटा है पहली बार। वन फिफ्टी से नहीं है, सिक्स फिफ्टी से छोटी छोटी वैल्यू है ना, तो वहां पे आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे अब मैं वैल्यूज ले लूंगा और फिर मैं फॉर्मूले में सब्स्टिट्यूट करके इसका आंसर निकालूंगा। एफ का वैल्यू पता है, सी एफ का वैल्यू पता है, एल का वैल्यू भी आपको पता है। एच क्या है, H width of the class. तो यहाँ पे देख लो टेन माइनस एट क्या होगा, टू, ट्वेल्व माइनस टेन टू। ठीक है, क्लास इंटरवल टू है हर जगह, तो एच अपना क्लास इंटरवल। तो सारी वैल्यूज है हमारे पास। तो यहाँ पे लाइन वाइज मैंने सारी वैल्यू लिख ली। देखो यहाँ पे ये थी अपनी median क्लास, उसका लोअर लिमिट है टेन, इसके ऊपर का सी एफ है वन फिफ्टी, median क्लास की फ्रीक्वेंसी है फाइव हंड्रेड और क्लास इंटरवल कितना है ट्वेल्व माइनस टेन देख लो टू, तो एच को बोलते हैं क्लास इंटरवल। अब फॉर्मूला लिखते हैं पहले। फॉर्मूला कैसे याद रखवाया था, याद है ना? चलो साथ साथ में बोलो। ये फॉर्मूला मैंने यहाँ पे डाल दिया। मैदान में एक लड़का आया और वो बॉक्स में बैठ गया। जब उसकी बैटिंग आई तो लास्ट तक वो दो रन पे नॉट आउट था, दो रन पे नॉट आउट, क्योंकि उसने एक भी छक्का या फोर नहीं मारा, नहीं मारा मतलब माइनस, उसके कारण उसकी टीम फेल हो गई एंड हार गई। एंड मल्टीप्लिकेशन याद रखो, और हार गई एच।
ठीक है, याद हो गया। अब वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो, एल के जगह पे आ जाएगा 10, ठीक है, तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा 10 प्लस के जगह प्लस एन बाई टू की वैल्यू हमको पता है 500। अभी एन के जगह पे 1000 सब्स्टिट्यूट करके मत लिखना, क्योंकि एन बाई टू आपने निकाला है अलग से, तो एन बाई टू की जगह पे लिख देंगे हम लोग 500, ठीक है। सी एफ है अपना 150 और एफ है अपना 500, इनटू तो इनटू आ जाएगा, एच के जगह पे आ जाएगा 2। ओके, अब इसको सॉल्व करते हैं। ये इक्वल टू 10 प्लस तो ऐसे का ऐसा आ जाएगा, 500 में से 150 निकालोगे तो कितना आता है 350। ये 500 भी ऐसे का ऐसा रहेगा, ठीक है, तो 500 ऐसे ही ऊपर आ जाएगा आपका 350, ये आ जाएगा मल्टीप्लाई बाय 2। अब ये करने में बच्चों को प्रॉब्लम आएगी, उनको लगेगा पहले 10 प्लस करूं कि नहीं करूं। बॉडमास रूल यूज करते थे, याद है? बॉडमास क्या बोलता है, पहले क्या होगा, bracket open, division, multiplication, addition, subtraction. तो पहले मल्टीप्लिकेशन होगा फिर एडिशन होगा, तो पहले ये मल्टीप्लिकेशन होगा फिर एडिशन होगा। तो यहाँ पे देखो इसको सॉल्व करो, 0 के साथ 0 कट, 5 टेन जार फिफ्टी, फाइव सेवन जार थर्टी फाइव, ठीक है, सेवन टू जार क्या होता है 14। तो नीचे 10 रखो, 10 को मत कट करो क्योंकि डेसिमल पॉइंट लिखने में आसानी होगी, नहीं तो देखो ये ten two five jar two one jar भी कट हो सकता है, बट मत करना ऐसे, इसको सेवन टू जार फोर्टीन अपॉन टेन ही रखो। तो मुझे क्या मिलेगा, 10 प्लस तो ऐसे का आ जाएगा, ठीक है, ऐसे का ऐसा। अब यहाँ पे मैंने इसको सॉल्व किया तो मुझे मिला फोर्टीन अपॉन टेन। ये 10 को मैंने जानबूझ कर रखा है। अब फिर से इसको नेक्स्ट स्टेप लिखूंगा तो क्या आएगा, 10 प्लस और फोर्टीन अपॉन टेन को मैं सीधा लिख सकता हूं, ये हटाए तो 1.4, ठीक है, तो ये आ गया 1.4। 10 में 1.4 ऐड करेंगे तो आपको मिल जाएगा 11.4। तो median की वैल्यू आपको मिल गई 11.4। जैसे ये मिला आप लोग यूनिट चेक करेंगे कि भाई पूछा क्या था, पूछा था नंबर ऑफ आवर्स का median, राइट। तो हम लोग यहाँ पे फाइनल आंसर में उस तरह लिख देंगे। आया समझ में? मेन ये फॉर्मूला है भाई, फेयर में कैसे करना है बताऊंगा। मेन ये फॉर्मूला है, एक्चुअली आपने सिर्फ ये कॉलम कैलकुलेट किया है और लास्ट में यहाँ पे कैलकुलेशन किया है, बस ये वाली जगह पर, और ज्यादा कैलकुलेशन भी नहीं है इसमें। एक बार आपको median क्लास पता चल गई तो ये सारी वैल्यूज तो आपको फ्री में मिल गई, है ना। ये तो सब कुछ पहले से दिया हुआ था, सिर्फ आपने क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी में एडिशन किया है बस। तो median के क्वेश्चंस बहुत ज्यादा आसान होते हैं, बहुत कम कैलकुलेशन होता है, अटेम्प्ट करने चाहिए हमेशा, ठीक है। अब इसको फेयर में कैसे लिखेंगे देखो, फेयर में पहले आप आंसर लिखो, the median of number of hours the workers work is 11.4 hours. ये क्वेश्चन में दिया हुआ है, वहीं से मैंने ये पूरा स्टेटमेंट लिख दिया और आंसर लास्ट में 11.4 आवर्स पेस्ट कर दिया उधर। अब मैंने ना दो चीजें एक्स्ट्रा लिखी है, ठीक है, जो रफ में मैंने आपको नहीं बताया, मैंने एक्सप्लेन किया था कि ये जो है ये लॉजिक कैसे पता चला median क्लास का। द नंबर 500, 500 कहां से आया, N by two is in the class 10 to 12। ये 500 नहीं है वो, ये 500 कहां से आया, 650 से कम वाला नंबर है, इसीलिए मुझे पता है कि ये जो 500 है इस वाली क्लास में आएगा, तो मैंने लिखा the number 500 is in the class 10 to 12, hence it is the median class. Total ऐसी हजार वैल्यूज है, दिख रहा है, उसमें से 500 कहां पे आएगा, ये वाली क्लास के अंदर। Is in the class 10 to 12, hence it is the median class. Therefore the cumulative frequency of its preceding class, यहाँ पे दिया हुआ है देखो, प्रीसीडिंग क्लास मतलब उसके पहले वाली, इज 150। टेक्स्ट बुक में एग्जाम्पल में ऐसे दोनों क्वेश्चंस में लिख के बताया, इसलिए मैं भी इंसिस्ट करता हूं कि आप लोग लिखो। बहुत सारे लोग डायरेक्टली ये सब कुछ नहीं लिखते, सीधा ये लिखते हैं और ये लिखते हैं, फॉर्मूला डालते हैं और खत्म। आप लोग ट्राई करो कि लिखो, बिकॉज टेक्स्ट बुक वाला मेथड हमेशा एक्सेप्टेबल मेथड होता है, ठीक है। तो ये मैं चार क्वेश्चंस में लिखाऊंगा ना बार बार, बार देखो क्या होगा, ये खाली चेंज होगा, ठीक है, बाकी सब ये टेक्स्ट तो सेम होने वाला है। ऐसे मत सोचो अरे स्टेटमेंट कितना डिफिकल्ट है, बिल्कुल डिफिकल्ट नहीं है, ठीक है। वीडियो पॉज करो और कॉपी करो, और जब ये फॉर्मूला लिखो तो बार बार जो मैंने स्टोरी बताई है आपको, मैदान में लड़का आया, वो वाली स्टोरी रिपीट करना ताकि आपके दिमाग में फॉर्मूला बैठ जाए। चलो कर लो कॉपी फटाफट, जूम करके बताऊं। देखो ये है इसका फर्स्ट पार्ट एंड ये है इसका सेकंड पार्ट। कर लिया कॉपी पॉज करके, बीच में पॉज कर देना जहां पे मैं स्क्रॉल कर रहा हूं। डन, चलो आगे बढ़ते हैं। सेकेंड क्वेश्चन में दिया है the frequency distribution table shows the number of mango trees in a grove and their yield of mangoes. Find the median of data. Number of mangoes दिया है, नंबर ऑफ ट्रीज दिया है। देखो यहाँ पे भी ये नॉर्मल median का क्वेश्चन है। नॉर्मल median का क्वेश्चन मतलब क्या होता है कि ये 50 टू 100 ये वाली क्लास जहाँ पे खत्म होती है, दूसरी वाली क्लास वहीं पे शुरू होती है। फर्स्ट क्वेश्चन भी यही टाइप का था। पूरे प्रैक्टिस सेट में एक ही क्वेश्चन है जो ये टाइप का नहीं है। तो जब मैं वो कराऊंगा ना तब आपको बता दूंगा कि जब ऐसा नहीं होता है तो उसको क्या बोलते हैं। इसको कंटिन्यूअस बोलते हैं। देखो 100 है तो इधर 100 है, इधर 150 पे खत्म हुआ, इधर 150 पे शुरू हुआ, इसको कंटिन्यूअस क्लास बोलते हैं। जब ऐसा नहीं होता तो हमको एक स्टेप एक्स्ट्रा करना पड़ता है। यहाँ पे ऑलरेडी कंटिन्यूअस है देखो सब कुछ, तो हमको नहीं करना पड़ेगा। median के कितने कॉलम्स आएंगे, 3 कॉलम आएंगे। रोज कितने आएंगे, 1 2 3 4 5 6, 6 रोज आ जाएंगे। और हमको पता है कि लेबल क्या करना है, ठीक है, क्लास, फ्रीक्वेंसी, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, है ना। तो ये बना दिया मैंने table, class, frequency, cumulative frequency. Class मतलब क्या है, नंबर ऑफ मैंगोज, फ्रीक्वेंसी क्या है, नंबर ऑफ ट्रीज, उसको एफ आई बोलते हैं। और क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कौन से टाइप का है, लेस देन। कौन से टाइप का मैं क्यों बोलता हूं, बिकॉज ये दो टाइप का होता है, मोर वाला भी होता है, वो अभी आपको नहीं करना। और उसको लेबल क्या करते हैं, लेस देन को सी एफ। फिर ये 50 200, 100 250, 150 200, ये सब इसमें फ्री में मिल गया भाई, देख लो इधर कुछ भी हमने दिमाग नहीं लगाया, यही सारी वैल्यूज यहाँ पे कॉपी कर दी है। ओके, इसमें टोटल वाला रो नहीं बनाते हैं क्योंकि उसकी जरूरत नहीं होती। अब क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कैसे आएगा, ये इधर 33 आ जाएगा, फिर इधर क्या आएगा, ये 33 प्लस 30 कितना होता है 63, तो यहाँ आ जाएगा 63। फिर 63 प्लस 90 करके इधर आ जाएगा, 153 प्लस 80 करके जो इधर आ जाएगा, फिर 230 प्लस 17 हो जाएगा 250 जो इधर आ जाएगा। इन सबका टोटल क्या आएगा 250। तो मैं क्या बोल सकता हूं यहाँ पे, your n is equal to 250। मुझे एन में इंटरेस्ट है क्या? नहीं, मुझे median जो बीच में वैल्यू आती है कैसे निकालेंगे, एन बाय टू से। तो 250 अपॉन 2 आ जाएगा, कट करो, टू वन ज़ार टू, टू टू ज़ार फोर, वन रिमाइंडर, टू फाइव ज़ार टेन, तो आ गया 125। तो मुझे पता है वन ट्वेंटी फिफ्थ वैल्यू जहां पे आएगी वो क्लास मेरी median क्लास होगी। वन ट्वेंटी फिफ्थ वैल्यू देखो यहाँ पे ऐसा कोई कंफ्यूजन नहीं है कि 125 नंबर दिया है, इसलिए कंफ्यूजन होना भी नहीं चाहिए। इधर ढूंढना है आपको कौन सी ऐसी वैल्यू है जिससे पहली बार 125 कम आता है। देखो 33 से 125 कम नहीं है, 63 से नहीं है, 153 से यस, तो 153 से कम में 125 आ जाएगा ना, तो ये वाली जो क्लास है वो अपनी हो जाएगी median क्लास। अगर ये median क्लास हो गई तो ये 90 को क्या बोलूंगा मैं, 90 को बोलूंगा मैं फ्रीक्वेंसी, और जस्ट उसके ऊपर वाली क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी बन जाएगी मेरी सीएफ। ये 150 क्या होगा, ये हो जाएगा अपना एल, करेक्ट। तो एफ मिल गया, सीएफ मिल गया, एन बाई टू मिल गया, एल पता है 150। एल गलती से इधर मत ले लेना, median क्लास में ही सारी वैल्यूज है, सिर्फ एक सीएफ ऊपर होता है, ठीक है। ये अपना एफ है, ये अपना एल है 150। तो मैं यहाँ पे लेबल कर रहा हूं वैल्यूज, उसके बाद फॉर्मूला खुद से बोलो और लिखो और ये वैल्यू सब्स्टिट्यूट करके इसका आंसर निकालने की कोशिश करो। आना चाहिए, डिफिकल्ट नहीं है, सिर्फ कैलकुलेशन है। देख लो ये टेबल फटाफट से, ठीक है। इसका आंसर खुद से निकालने की कोशिश करनी है, फिर मैं इसका सोल्यूशन आपको बताऊंगा। चलो करो वीडियो पॉज। जिन बच्चों ने खुद से किया है उनको आंसर आया होगा 184.4, बट ये median क्या है, ये नंबर ऑफ मैंगोज है, राइट। नंबर ऑफ मैंगोज कभी डेसिमल में नहीं हो सकते, तो 184.4 जो 5 है, 0.5 से छोटा है, तो ये 4 को हम लोग ऐसे इग्नोर कर देंगे और बोलेंगे आंसर 184 है। अगर इसका आंसर आपने अप्रोक्सीमेटली 185 भी लिखा तो टीचर शायद आपको रॉन्ग न दे, बट अगर 5 या 5 से बड़ा होता ना, तो अगर ये 6 होता तो हम लोग इसको 185 लिख देते अप्रोक्सीमेटली, ठीक है। ये सॉल्व कैसे किया मैं आपको बताऊंगा, लेकिन ये वैल्यूज सारी आपने खुद से देख ली, फॉर्मूला खुद से लिखा, सब्सटीट्यूट किया, 125 माइनस 63 आपको 62 आ गया। तो देखो अब इसको सॉल्व कैसे किया मैंने, यहाँ पे आपको दिख जाएगा, देख लो यहाँ पे ये हो जाएगा 0 के साथ 0 कट, फिर कुछ कट ही नहीं हो रहा, ठीक है। तो 62 फाइव हज़ार हो जाएगा 310, 310 डिवाइड बाय 9, जो मैंने आपको पूरा यहाँ पे डिवीजन करके बताया। उसका आंसर आता है 34.44। तो ये 150 प्लस ऐसे का ऐसे आया, ये जो है इसके जगह पे आ गया 34.4, दोनों को ऐड किया तो मुझे मिला 184.4। मैंगोज ऐसे नहीं हो सकते, इसलिए अप्रोक्सीमेट उसको कर दिया 184, फाइनल आंसर लिख दिया the median of the given data is 184 mangoes. Okay, एक बार देख लो फर्स्ट पार्ट ये, रफ वर्क भी बाजू में कॉपी कर लेना क्योंकि ये यूज होने वाला है।
ये सेकंड पार्ट है, पॉज करके कॉपी कर लो फटाफट से। कर लिया, ये उसका आंसर है। फिर से ये दो लाइन एक्सप्लेन करता हूं। देखो मुझे n by two one twenty five आना, तो मैं लिखूंगा the number 125 is in the class 150 to 200, ये वाली क्लास में आएगा, right. Hence it is the median class. Okay, आया समझ में? इधर देखो ये 125 ऐसे मत सोचना कि 150 और 200 के बीच में आना चाहिए था, नहीं आता ना, ये 150 और 200 के बीच में नहीं आता। गलती से ऐसे मत बोलना अरे 125 तो 100 और 150 के बीच में आता है, तो ये है median क्लास। उधर देखना ही नहीं है। median क्लास फाइंड करने के लिए सिर्फ आपको ये वाला कॉलम देखना है, सिर्फ ये कॉलम, और कहीं पे नहीं देखने का, ठीक है। तो 33 से छोटा नहीं है 125, 63 से छोटा नहीं है, पहली बार वो 153 से छोटा है, तो 153 जहां पे भी था वो बन जाएगी हमारी median क्लास। ओके, इसमें मिस्टेक करी ना median क्लास निकालने में, तो देख लेना ये फॉर्मूला 100 बार लिखवाऊंगा आपसे, ठीक है। तो यहां पे मैंने लिख दिया the number 125 is in the class 150 to 200, hence it is the median class. फिर नेक्स्ट स्टेप में क्या आ जाएगा, the cumulative frequency of its preceding class, उसके पहले वाली क्लास की प्रीसीडिंग बोलते हैं, और वो है 63। फटाफट से पूरा कॉपी करो। जिनको खुद से आया मुझे जाके कमेंट्स में बताओ कि ये क्वेश्चन हमने खुद से किया और हमको आया। जिनका फॉर्मूला याद हो गया ना ट्रिक से, वो भी मुझे जाके बताओ कि हमने फॉर्मूला अच्छे से याद कर लिया सर। डन, आगे बढ़ते हैं। फोर्थ क्वेश्चन में दिया है the production of electric bulbs in different factories is shown in the following table, find the median of the production. Productions नहीं होगा, प्रोडक्शन होगा, ठीक है। अब नंबर ऑफ बल्ब्स दिया है, नंबर ऑफ फैक्ट्रीज दिया है, दो कॉलम तो आपके फ्री में हो गए। क्लासेस देखो कंटिन्यूअस है, ये 30 से शुरू हो रहा, 40 पे खत्म, ये वाला 40 से शुरू, 50 पे खत्म, 50 पे शुरू, 60 पे खत्म, 60 पे शुरू, 90 पे खत्म, 90 पे शुरू। तो वापस तीन ही कॉलम आने वाले हैं। क्या आएंगे तीन कॉलम? पहला वाला आएगा क्लास जिसमें ये लिखेंगे, सेकंड वाला आएगा फ्रीक्वेंसी जिसमें नंबर ऑफ फैक्ट्रीज लिखेंगे, और तीसरा वाला आएगा क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, ब्रैकेट में कौन सा टाइप लिखेंगे, लेस देन, ठीक है। सीएफ जो होगा वो थर्ड कॉलम में आएगा। ये क्वेश्चन में भी कुछ भी अलग नहीं है, सिर्फ एक ही चीज अलग है कि बहुत ज्यादा रोज आने वाले हैं। कितने रोज आएंगे जब तीन कॉलम बनाओगे तब, ठीक है, तीन कॉलम बनाओगे तो कितने रोज बनाएंगे आप? देखो 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 रोज बनाएंगे, तीन कॉलम होंगे, ठीक है, 1 2 3, और ऐसे 8 रोज होंगे, ऐसे बनाते जाएंगे नीचे नीचे ताकि आपका ये डेटा फिट हो जाए। अगर आप ये खुद से कोशिश करोगे तो ये क्वेश्चन आपको आना चाहिए। बहुत ही ज्यादा सिंपल है। जो पहले दो क्वेश्चंस मैंने आपको सॉल्व कराए, ठीक है, वैसे का वैसा है, कोई दिमाग एक्स्ट्रा नहीं लगा है। तो मैं चाहूंगा कि आप लोग ये क्वेश्चन भी अभी के अभी खुद से करें ताकि आपकी मेन जो प्रैक्टिस है 6.2 की अभी खत्म हो जाए।
और आप जब मैं फाइनल प्रॉब्लम सेट कराऊं तो आप ये सारे क्वेश्चंस ऐसे ही समझ जाएं, आपको ज्यादा टाइम नहीं लगे समझने, ठीक है। तो फटाफट से वीडियो पॉज करो और ये फोर्थ वाला क्वेश्चन खुद से सॉल्व करो। मैं जब आपको फेयर में बताऊंगा कैसे लिखना है, सारे कैलकुलेशंस आपको वहां पे मैं बता दूंगा। चलो करो वीडियो पॉज, हर एक बच्चे को करना है, बिल्कुल भी ऐसा मत सोचना अरे सर तो देख नहीं रही है क्यों करो वीडियो पॉज, देख नहीं रही है, ये तो एकदम हैदराबाद वाली हिंदी हो गई ना। चलो करो वीडियो पॉज सब लोग और फटाफट से क्वेश्चन सॉल्व करो। जिन बच्चों ने खुद से सॉल्व किया उनको ऐसे आया होगा ये क्वेश्चन, और इसमें मेन मिस्टेक होगा कि आपने ये थाउजेंड्स नहीं देखा होगा क्वेश्चन में, ठीक है। क्वेश्चन में यहाँ पे थाउजेंड्स लिखा है। अब मैं एक और चीज बता दूं, जब भी आप 6.1 या 6.2 का क्वेश्चन देखें, यहाँ पे जरा देख लें कि क्या दिया हुआ है। ये क्वेश्चन में थाउजेंड्स दिया हुआ है, तो फाइनल जो आपको आंसर अगर आ गया होगा 52.75, उसके बाद ब्रैकेट में थाउजेंड्स लिखना, फिर नेक्स्ट स्टेप में थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देना, ठीक है। तो इसको जब मैं थाउजेंड से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये बन जाएगा 52750, ठीक है। बहुत आगे की बात है, पहले ये टेबल देख लो। ये चीजें तो आपको फ्री में दी गई थी, आपको सिर्फ ये निकालना था। ये 12 सेम कॉपी किया, 12 प्लस 35 आ गया 47, फिर 47 प्लस 20 आ गया 67, 67 प्लस 15 आ गया 82, 82 प्लस 8 8 आ गया 90, 90 प्लस 7 आया 97, 97 प्लस 8 आया 105। ये 105 क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा आपका। जब एन बाई टू करेंगे तो आएगा 105 divide by 2 which will be 52.5। अब ये 52.5 कहाँ आता है देखो, कहाँ ढूंढोगे इसको, सिर्फ इसमें, ठीक है। 12 से छोटा है क्या, नहीं। 47 से छोटा है, नहीं। 67 से छोटा है, यस। तो ये वाली क्लास आपकी हो गई median क्लास, और ये बन गया आपका एफ, ये वाला ऊपर वाला वैल्यू बन गया आपका सी एफ, और ये 50 हो गया आपका एल, ठीक है। एच क्या होगा, विड्थ ऑफ द क्लास देखो 60 माइनस 50 हो जाएगा 10, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने सारी वैल्यूज लिख दी। ये दो सेंटेंसेस वैसे के वैसे लिखने हैं जैसे पहले दो क्वेश्चंस में लिखे। वैल्यू सब्स्टिट्यूट करी, फॉर्मूला याद है ना, मैदान में एक लड़का आया और बॉक्स में बैठा, जब उसकी बैटिंग आई तब वो 2 रन पे नॉट आउट था, क्योंकि उसने एक भी छक्का या फोर नहीं मारा। छक्का फोर, दो अलग अलग वर्ड यूज किया, छक्का चौका मत बोलना नहीं तो सीसी हो जाएगा, छक्का एंड फोर, ठीक है। एंड उसके कारण क्या हुआ, उसकी टीम फेल हो गई एंड मैच हार गई, एच हार गई। वैल्यू सब्स्टिट्यूट किया सब जगह और 52.5 माइनस 47 क्या है आपको 5.5 आ गया। अब इसको कैसे सॉल्व किया देख लो एक बार, 5.5 को 10 से मल्टीप्लाई कर दो, ये कट नहीं किया मैंने, ठीक है। तो आपको क्या मिलेगा, ये डेसिमल चला जाएगा और ये बन जाएगा 55/20, करेक्ट। 55/20 कैसे सॉल्व करोगे, ये जीरो को इग्नोर करो, 55/2 को सॉल्व करो। यहाँ पे मैंने 55/2 को सॉल्व किया तो मुझे आंसर आया 27.5, लेकिन क्या निकालना था 55/20, ये किसका आंसर है 55/2 का। तो जब मैं 55/20 करूंगा तो आंसर यही आएगा, लेकिन ये डेसिमल एक शिफ्ट होगा लेफ्ट में क्योंकि नीचे एक जीरो आ गया, तो 27.5 बन जाएगा 2.75। तो यहाँ पे नीचे मैंने क्या किया, ये पूरा जो था ये 50 तो 50 रहा, इसके जगह पे लिख दिया 2.75।
दोनों को ऐड किया तो आया 52.75, लेकिन ये किसमें था, थाउजेंड्स में। तो नेक्स्ट स्टेप में इसको थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये डेसिमल 1 2 3 शिफ्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे 3 शिफ्ट करने के लिए एक जीरो डालना पड़ेगा, करेक्ट। तो आंसर आ गया 52750। ऐसे इमेजिन करो यहाँ पे ऐसा जीरो है, ये एक डेसिमल शिफ्ट, दो शिफ्ट और ये तीसरा शिफ्ट, तो डेसिमल यहाँ से गायब और यहाँ पे आ जाएगा। तो बन गया नंबर क्या, 52750 बल्ब्स। तो median ऑफ द प्रोडक्शन क्या आ गया, 52750 बल्ब्स। ये है इसका पूरा सोल्यूशन। टेबल थोड़ा बड़ा बना है और ये वैल्यूज निकालने में थोड़ा ज्यादा टाइम जाएगा, लेकिन आप देखेंगे तो वैल्यूज काफी छोटी है इसमें, ठीक है। ये समझ में आया ना, खुद से लिख पाए थे ये? अगर खुद से कर पाए और आया हो, ये 1000 वाला नहीं आया तो टेंशन मत लो, वो ऑनेस्ट मिस्टेक है, कोई भी कर सकता है। लेकिन उसको छोड़ के यहां तक अगर खुद से आंसर आया है तो फटाफट जाके कमेंट्स में बताओ कि सर हमने फोर्थ क्वेश्चन भी खुद से किया और हमको करेक्ट आया है, ठीक है। तो फोर्थ यहाँ पे खत्म करते हैं। अब इसमें सिर्फ एक क्वेश्चन बचा है जो अलग टाइप का है, उसमें भी सिर्फ एक स्टेप अलग है, बाकी सब सेम है यार, ठीक है। चलो कर लो ये कॉपी फटाफट से, जिनको नहीं आया, जिन्होंने ट्राई नहीं किया खुद से, मुझे पता है बहुत बच्चे ऐसे जो नहीं करते होंगे ट्राई, बहुत नहीं है, मेरे बच्चे काफी ओबीडियंट है, मैं जब बोलता हूँ खुद से सॉल्व करो सब करते हैं और कमेंट्स में मुझे बताते भी हैं। कर लिया, चलो आगे बढ़ते हैं। थर्ड क्वेश्चन में दिया है, the following table shows the classification of number of vehicles and their speeds on Mumbai Pune expressway. Find the median of the data. यहाँ पे एवरेज स्पीड ऑफ व्हीकल्स दिया किलोमीटर पर आवर में और नंबर ऑफ व्हीकल्स दिए। टेक्स्ट बुक में एक मिस्टेक है, ये 64 नहीं 65 है यहाँ पे, ठीक है। और आप देखेंगे तो यहाँ पे ये क्लास 64 पे खत्म हो रहा है, लेकिन उसके बाद वाला क्लास 64 पे शुरू नहीं हो रहा। ये क्लास 69 पे खत्म हो रहा है, उसके बाद वाला क्लास 69 पे शुरू नहीं हो रहा। दिख रहा है कंटिन्यूअस नहीं है, ये 74 पे खत्म हो रहा है, ये 75 पे खत्म हो रहा है, चालू हो रहा है, तो ऐसा नहीं चलेगा। तो जब ऐसा क्वेश्चन आता है तब आपको एक कॉलम एक्स्ट्रा बनाना पड़ता है, बाकी सब कुछ सेम, ठीक है। जो इसके पहले के क्वेश्चंस में किया सेम करना है। तो अभी कॉलम कितने आएंगे, median के 4 कॉलम आएंगे, बिकॉज ये क्लासेस कंटिन्यूअस नहीं है, तो एक कॉलम एक्स्ट्रा आएगा कंटिन्यूअस क्लास का, बाकी सब कुछ सेम आएगा। तो बाकी सबका फटाफट से देखो, 1 2 3 4, 4 कॉलम बना दो। उसमें जो सेकंड कॉलम है ना क्लास के बाजू वाला, वो खाली रहेगा अभी। बाकी फर्स्ट कॉलम क्लास का, ये वाला कॉलम फ्रीक्वेंसी का और लास्ट वाला कॉलम क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी का, वो सेम टू सेम आएगा, सिर्फ कॉलम नंबर 2 जो है वो अलग आएगा। तो पहले मैं क्या करता हूँ, पहले मैं ये 3 कॉलम बना देता हूँ, एकदम टाइम पास वही का वही जो हमने पहले क्वेश्चंस में किया। क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालना आता है ना, ये 10 ऐसे का ऐसा, 10 प्लस 34 44, 40 प्लस 55 99, 99 प्लस 85 184, 184 प्लस 10 194, 194 प्लस 6 200, ठीक है। अब ये वाला जो है कॉलम वो क्या होगा, वो होगा कंटिन्यूअस क्लासेस का। ये क्लास जो थी हमको दी गई वो कंटिन्यूअस नहीं थी, तो उसको जबरदस्ती हम उसको मार पीट के कंटिन्यूअस बनाएंगे। कैसे बनाएंगे कंटिन्यूअस, देखो कितना डिफरेंस है, यहाँ पे 64 है, यहाँ पे 65 है, 1 का डिफरेंस है। तो जितने का भी डिफरेंस हो ना 1 का, अगर 1 का है उसका डिफरेंस डिवाइड बाय 2 करने का, 1 बाय 2 मतलब कितना, 0.5।
ठीक है, तो ये 0.5 हम जबरदस्ती इनमें ऐड सब्ट्रैक्ट करेंगे ताकि ये हो जाए कंटिन्यूअस। कैसे करेंगे, ये जो 60 है ना इसमें से 0.5 माइनस कर दो और ये जो 64 है ना उसमें 0.5 ऐड कर दो, इधर से माइनस इधर से प्लस, तो क्या हो जाएगा देखो ये 60 बन जाएगा 59.5 और ये 64 क्या बन जाएगा, उसमें 0.5 ऐड कर दो वो बन जाएगा 64.5। अब सेम चीज नीचे करो, ये 65 में से जो नीचे वाली लोअर क्लास है उसमें से माइनस करने का, जो अपर लिमिट है उसमें प्लस करने का। ये 65 में से 0.5 माइनस करो तो बन जाएगा 64.5, 69 में 0.5 ऐड करो तो वो बन जाएगा 69.5, 70 में 0.5 सब्ट्रैक्ट करो तो बनेगा 69.5, 74 में 0.5 ऐड करो तो बन जाएगा 74.5, 75 में वैसे का वैसा करते जाएंगे आगे, इधर क्या होगा 85 में से 0.5 सब्ट्रैक्ट करो तो बन जाएगा वो 84.5, 89 में 0.5 ऐड करो तो बन जाएगा 89.5। ठीक है, देखो 1 2 3 ये सेम था, खाली ये डिफरेंस है। ऐसा क्वेश्चन देखिए काफी बच्चे सॉल्व नहीं करते, बट देखो यार खाली एक कॉलम अलग बना है और उसमें क्या है, खाली 0.5 सब्ट्रैक्ट और ऐड किया है यार। अब देखो ये क्लास 64.5 पे खत्म हो रही है, ये वाली 64 पॉइंट पे शुरू हो रही है, 64.5 पे, दिख रहा है कंटिन्यूअस है, सारी वैल्यूज ऐसे मैच हो। तो हमने क्या किया, हमने इसको जबरदस्ती कंटिन्यूअस बना दिया। आया समझ में? अभी ये सब करने के कारण एक चीज चेंज होगी, वो मैं आपको नीचे बता दूंगा, बट अभी तक क्लियर है। टोटल क्या है फ्रीक्वेंसी का, टोटल फ्रीक्वेंसी का देखो यहाँ पे फ्री में मिला है 200 और हम लोग क्या निकालेंगे एन बाई टू, तो 200 divide by two which will be 100 ना, टू वन जार टू जीरो जार जीरो जार, तो 100 से कम 10 नहीं, 44 से कम है 100 नहीं, 99 से कम है 100 नहीं। ऐसे मत बोला सर एक ही का डिफरेंस है, ले लेते हैं ना, अभी क्या भाजी खरीद रहे हो क्या, भाव करेंगे यहाँ पे। 184 से कम है 100, यस, तो ये होगी अपनी median क्लास। ठीक है, ये median क्लास तो मुझे पता है फ्रीक्वेंसी ये आएगी और सीएफ ये होगा। अब एल और वो जो लेना है मैं आपको बता देता हूं। ठीक है, यहां तक समझ में आ गया ना? तो मैं बोलूंगा कि भाई ये है अपनी median क्लास। अगर ये median क्लास है तो मुझे पता है कि ये हो गई उसकी फ्रीक्वेंसी और उसके ऊपर वाली हो गई क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। इस साइड ये वाले कॉलम में ये नहीं होगी सीएफ, ये होगी क्योंकि सीएफ का कॉलम ये है। ओके, अब बाकी सारी वैल्यूज देख लो। यहां पे अभी सबसे बड़ा कंफ्यूजन है कि एल क्या लेंगे, एल 75 लेंगे कि 74.5 लेंगे, एच क्या लेंगे, एच 79 माइनस 75 जो 4 होता है वो लेंगे कि 79.5 माइनस 74.5 जो 5 आता है वो लेंगे। तो याद रख लो ये ही जो ये वैल्यूज आई नई वाली सब कुछ उसमें से आएगा। ठीक है, तो अपना एल जो है वो 74.5 होगा, 75 नहीं। अभी इसको भूल जाओ, सिर्फ इसको देखो, एल क्या होगा 74.5। जब एच निकालोगे क्लास इंटरवल या क्लास विड्थ जिसको बोलते हैं, it will be 79.5 minus 74.5। करके देख लो आप, 79.5 माइनस 74.5, 0, 9 1 4 5, 7 9 7 0, 5.0 मतलब 5। याद रखना, ऐसे मत करना कि 64 माइनस 64 आता है, नहीं, क्योंकि अब ये कंटिन्यूअस क्लास है वो एक्चुअल क्लास हो गई है, ठीक है। तो जब मैं लेबल करूंगा यहाँ पे तो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी 99 हो गई, एल अपनी 74.5 आएगी ना कि 75। कब होता है ये क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी और एल? जब कंटिन्यूअस क्लास हम लोग चेंज करके बनाएंगे तब। आ गया समझ में? तो ये सी एफ है 99, फ्रीक्वेंसी है 85, एल अपना हो गया 74.5, एच क्या आएगा? H will be this minus this which is nothing but 5। सारी वैल्यूज मिल गई। क्या बोलेंगे भाई? मैदान में एक लड़का आया और वो बॉक्स में बैठ गया, उसकी जब बैटिंग आई तो वो 2 रन पे नॉट आउट रहा एंड तक। क्यों? बिकॉज उसने एक भी छक्का या फोर नहीं मारा। उसके कारण क्या हुआ? उसकी टीम फेल हो गई एंड मैच हार गई, ठीक है। तो फॉर्मूला लिखो और फटाफट से इसकी median की वैल्यू निकालो। चलो करो वीडियो पॉज। आया समझ में कंटिन्यूअस क्लास कैसे बनाया? चलो फटाफट लिखो। तो यहाँ पे पहले फॉर्मूला लिख देंगे, ठीक है। अब वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दो, सारी वैल्यूज ऊपर लिखी हुई है, मैंने आपको बता दिया कौन सी वैल्यू लेनी है, डाल दिया है यहाँ पे। ये 74.5 ऐसे का ऐसा रहेगा नेक्स्ट स्टेप में, 100 माइनस 99 हो जाएगा 1, आपको मिलेगा one upon eighty five into five, right. देख लो यहाँ पे। अब इसको सॉल्व करो, फाइव वन जार और ये हो जाएगा फाइव सेवनटीन जार, one into one one, one upon seventeen, one को 17 से डिवाइड करेंगे और वैल्यू निकालेंगे। तो ये तो ऐसे का ऐसा आएगा नेक्स्ट स्टेप में। 1 को जब 17 से डिवाइड करते हो, देखो यहाँ पे मैंने डिवाइड करके बताया पूरा, देख लो अच्छे से, बहुत ईजी है। डिवीजन एक्सपेक्ट मत करो कि अब मैं एक एक स्टेप करके बताऊंगा। फर्स्ट प्रैक्टिस सेट में मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो आपको ये मिलेगा 0.0588। अब ये देख लो, ये रिपीट होता रहेगा आगे, तो ये 8 को अगर भगाना है तो मुझे इसको 9 बनाना पड़ेगा, ठीक है, अप्रोक्सीमेटली, बिकॉज ये 5 से बड़ा है। तो मुझे आंसर आएगा 0.059। अगर मुझे इसको भी भगाना है यहाँ पे तो ये 8 बन जाएगा गायब और ये 5 हो जाएगा 6, तो मैं 0.06 भी ले सकता हूँ, ठीक है। 3 डेसिमल तक लेके बता रहा हूँ, ये 8 को भगा के इसको 9 लेके बता रहा हूँ। तो कैसे आ जाएगा देखो फाइनल आंसर ऐसे आ जाएगा। ये मैंने आपको सॉल्व करके बताया, इट कम्स एज 0.059। ये दोनों को ऐड करोगे तो मैंने यहाँ पे ऐड करके भी बताया, आता है 74.559, ठीक है। ये 74.559 ये क्या है? ये व्हीकल की स्पीड है। अब अप्रोक्सीमेटली 74.559, 0.5 से ज्यादा है ना, तो अप्रोक्सीमेटली आप बोल सकते हैं इसकी वैल्यू 75 है। यहां तक आंसर छोड़ा तो रॉन्ग मिलेगा क्या? इस केस में शायद ना मिले, बट आपके गाड़ी में या स्कूटर के स्पीडोमीटर में आप देखेंगे तो आपको पॉइंट में स्पीड नहीं बताता, वो या तो 74 बताएगा या 75 बताएगा, तो इसको आप 75 ले लो, ठीक है। तो median क्या आ गया of the given data, 75 kilometres per hour. ये आ गया आपका पूरा सोल्यूशन।
ये वाले टाइप में क्या डिफरेंस था, खाली क्लासेस को कंटिन्यूअस बनाना था। कैसे पता चलेगा कि कंटिन्यूअस है कि नहीं, इधर दिख जाएगा। देखो ये 64 पे खत्म हो रहा है, ये 65 पे शुरू हो रहा है। 64 और 65 के बीच के जो वैल्यूज है उनको बोला कि भाई तुम घर पे जाओ, हम तुमको नहीं लेंगे। ऐसा नहीं चलता, क्योंकि जो 64 और 65 के बीच वैल्यूज है उनको भी लाना है, तो कंटिन्यूअस क्लास बना दिया। कैसे बनाया, इनके बीच का डिफरेंस देखा, 1 का डिफरेंस है, उसको 2 से डिवाइड किया तो आता है 0.5, पहले वाले से 0.5 सब्ट्रैक्ट किया, जो अपर लिमिट है उसमें 0.5 ऐड किया, सब क्लासेस के साथ ऐसे किया। जब ऐसा हो गया फिर ये वाले को इग्नोर करने का, इसको देखने का ही नहीं। जब ये वैल्यूज लिखी सब इसमें से आएगी। ओके, बाकी median क्लास वगैरह सेम तरीके से करना है। तो फर्स्ट पार्ट देख लो इसका, रफ पार्ट भी साथ में कॉपी कर लेना, ये वाला रफ वर्क कर लिया कॉपी, पॉज करके। अभी आगे देखो, ये भी पॉज करके फटाफट से कॉपी कर लो। ये दो लाइन मैंने एक्सप्लेन नहीं किया बिकॉज ये 50 बार एक्सप्लेन कर लिया मैंने आपको, सिर्फ ये नंबर चेंज हो रहा था, बाकी सब सेम स्टेटमेंट है। ठीक है, कर लिया कॉपी। अब ये last part with final answer done. ये है इसका पूरा सोल्यूशन। तो यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन भी खत्म होता है, ये अलग टाइप का क्वेश्चन था। कर लिया कॉपी पूरा। तो आज के lecture में मैंने आपको Practice Set 6.2 का क्वेश्चन 1, 2, 3 एंड 4 कराया, एंड इसी के साथ हमारा Practice Set 6.2 होता है यहाँ पे खत्म। वीडियो थोड़ा सा लंबा है क्योंकि मैंने एक ही वीडियो में चारों क्वेश्चन करा दिए हैं और आपको एक्सप्लेनेशन भी दिया है सॉल्व करके, तो थोड़ा लंबा है बट काफी ईजी है। फॉर्मूला की ट्रिक मैंने आपको दी है, वो याद कर लो ट्रिक, वो ट्रिक याद हो गई तो कभी फॉर्मूला भूलोगे ही नहीं आप। ठीक है, आपके फ्रेंड्स को भी बताओ कि ये ट्रिक से आप ईजिली ये फॉर्मूला याद कर सकते हो। तो आज का वीडियो यहीं पे खत्म करते हैं। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करें, लिंक अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर शेयर करें ताकि उनको भी Practice Set 6.2 समझ में आ जाए। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर दिया है तो थैंक यू, नहीं किया है तो करो यार, नीचे सब्सक्राइब का बटन है उस पर क्लिक कर दो, बाजू में बेल आइकन आएगा उस पर भी क्लिक कर दो ताकि नोटिफिकेशंस जब भी मैं अपलोड करूं आपको मिलते रहे। चैनल आप ही का है, जितने लोग सपोर्ट करेंगे उतना ही मुझे ज़्यादा मोटिवेशन आएगा और मैं आप लोगों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस बनाने की कोशिश करूंगा। कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर आपको ट्रिक पसंद आई है तो आप ट्रिक के बारे में भी कमेंट्स में मुझे लिखकर बता सकते हैं। मैं सारे कमेंट्स पे रिप्लाई नहीं कर पाता बट मैं हर एक कमेंट पढ़ता हूँ, तो अगर आपको कुछ समझ में आ रहा है तो प्लीज़ वहाँ पे लिखिए कि this I understood from this question and when you ask me to solve a question on my own I did it and I got the right answer. ठीक है, जो भी क्वेश्चन बोला है, अगर क्वेश्चन 2 खुद से बोला है तो लिखना कि sir I solve question 2 on my own and I got the right answer. मुझे पढ़कर बहुत खुशी होती है क्योंकि मुझे पता चलता है कि जो मैं मेहनत कर रहा हूँ वो वेस्ट नहीं हो रही। Okay, thank you so much for watching this video.